आपका हमारे चैनल में। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज के क्लास। तो आज की क्लास में हम कंप्यूटर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम से के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा पद कंप्यूटर से संबंधित नहीं है? यानी इनमें से ऐसा कौन सा पद यानी ऐसा कौन सा शब्द है जो कि आपके कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है? तो ए नंबर ऑप्शन है C P U, B number option है मदरबोर्ड, सी नंबर ऑप्शन है हार्ड डिस्क और डी नंबर है एरिथ्रोसाइट। तो इनमें से ऐसा कौन सा है जो कि आपके कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है? देखिए कंप्यूटर में आपका सीपीयू भी होता है, मदरबोर्ड भी होता है, हार्ड डिस्क भी होता है, लेकिन एरिथ्रोसाइट ये कुछ नहीं होता आपका कंप्यूटर कंप्यूटर में हमारे। तो डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि एरिथ्रोसाइट जो है कि आपका कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है। सीपीयू जो है किसी भी कंप्यूटर का सबसे मुख्य भाग होता है और सीपीयू को हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी कहते हैं। मदरबोर्ड जो है आपका, मदरबोर्ड आपका कंप्यूटर का के सीपीयू का सबसे मतलब मोस्ट जो है कि सबसे मेन बोर्ड होता है और इस पर जो है कि रैम, रोम, प्रोसेसर आज सभी लगे होते हैं, ठीक है। फिर जो आपका हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क आपका एक स्टोरेज डिवाइस होता है जो कि मुख्य रूप से आपके कंप्यूटर में यूज होता है और इसकी स्टोरेज कैपेसिटी जो है कि आपका एक सौ साठ जी बी, तीन सौ बीस जी बी, पाँच सौ G B, one T B, two T B इस तरह से होती है। और अब जो है कि हार्ड डिस्क की जगह पे एस एस डी यानी सॉलिड स्टेट ड्राइव का यूज होने लगा है जो कि इससे स्पीड में फास्ट है और कीमत में भी ज़्यादा है, ठीक है। फिर है question number two, M S DOS को डेवलप करने वाला प्रोग्रामर कौन सा था? एम एस डॉस जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम था उसको डेवलप करने वाला प्रोग्रामर कौन था, बताना है आपको। और John, Bill Gates, Dennis Ritchie या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं। जो आपका एम एस डॉस था, एम एस डॉस यानी माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, तो उसको डेवलप करने वाला प्रोग्रामर कौन सा था? और जॉन था, बिल गेट्स या फिर डेनिस रिची या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए एम एस डॉस जो है कि एम एस डॉस आपका आई बी एम के कंप्यूटर्स के लिए सबसे बनाया गया था और इसको जो है कि डेवलप करने वाला प्रोग्रामर कौन था? तो इसको डेवलप करने वाला प्रोग्रामर थे बिल गेट्स। कौन थे? Bill Gates. बिल गेट्स और ने बनाया था आपका एम एस डॉस को। और जो डेनिस रिची हैं, डेनिस रिची ने बनाया था आपका यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था डेनिस रिची ने। और बिल गेट्स ने आपका एम एस डॉस यानी डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाया था बिल गेट्स ने। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कोई व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वह सक्षम हो केवल, यानी कि कोई व्यक्ति केवल क्या करने में सक्षम हो तो हम उसे कंप्यूटर साक्षर कह सकते हैं। कोई व्यक्ति क्या करने में अगर सक्षम है तो हम उसे कंप्यूटर साक्षर कह सकते हैं। तो ए नंबर ऑप्शन है आवश्यक एप्लीकेशन चलाने में, बी नंबर ऑप्शन है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर बनाने में, सी नंबर ऑप्शन है प्रोग्राम लिखने में और डी नंबर ऑप्शन है कंप्यूटर को हैक करने में। तो बताइए मतलब जो है कोई भी व्यक्ति केवल क्या करने में सक्षम होगा तो हम उससे कंप्यूटर साक्षर कह सकते हैं। आवश्यक एप्लीकेशंस को चलाने में नहीं, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो ज़रूरत के सॉफ्टवेयर उनको चलाने में सक्षम हो। बी नंबर ऑप्शन है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर बनाने में नहीं, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर बनाता हो। सी नंबर ऑप्शन है प्रोग्राम लिखने में और डी नंबर ऑप्शन है कंप्यूटर को हैक करने में। तो कंप्यूटर साक्षर व्यक्ति क्या कौन होता है? तो कंप्यूटर साक्षर इसमें से कौन होगा? वह व्यक्ति जो आवश्यक एप्लीकेशन है, जो भी ज़रूरी सॉफ्टवेयर है उनको चलाने की नॉलेज रखता हो, वही आपका कंप्यूटर का साक्षर कहलाता है। कंप्यूटर साक्षर वही कहलाता है जो व्यक्ति कंप्यूटर के आवश्यक एप्लीकेशन को चलाना जानता हो। फिर क्वेश्चन नंबर फोर, किसे कंप्यूटर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है? किसे कंप्यूटर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है? नंबर को, डेटा को, इनपुट को या फिर प्रोसेसर को, या फिर प्रोसेसर को। तो कंप्यूटर द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किसे किया जाता है? नंबर को, डेटा को, इनपुट को या फिर प्रोसेसर को। तो डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है। कभी भी डेटा जो होता है, हम क्या करते हैं, डेटा कंप्यूटर को देते हैं, डेटा कंप्यूटर क्या करता है, प्रोसेस करके डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलता है। ठीक है, तो फोर का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि है जब डॉस बूट होता है तब बैच फाइल स्वतः रन करता है, उस बैच फाइल का नाम क्या है? यानी कि जब D O S disk operating system boot होता है, यानी कि ऑन होता है, तब जो है कि एक बैच फाइल होता है जो कि ऑटोमेटिक रन होता है, तो उस बैट बैच फाइल का क्या नाम होता है? ए नंबर ऑप्शन है run dot bat, C number option है config dot S Y S, या फिर सी नंबर ऑप्शन है config dot S Y S और डी नंबर ऑप्शन है ऑटो रन डॉट बैट। तो कौन सा करेक्ट आंसर? जब डी ओ एस बूट होता है, जब डी ओ एस बूट होता है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम बूट होता है, तब क्या रन होता है? सबसे पहले auto run bat, auto run dot B A T जो होता है वो रन होता है, ऑटो रन ऑटोमेटिक रन होता है जब डी ओ एस बूट करता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, auto run dot B A T. Okay, चलिए फिर बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है न्यूमेरिक डेटा का उदाहरण कौन सा है? आपको बताना है कि इनमें से न्यूमेरिक डेटा का उदाहरण कौन सा है। परीक्षा कर्मचारी का पता, यानी कर्मचारी का अगर हम पता लिखते हैं तो वो न्यूमेरिक डेटा होगा, या फिर परीक्षा का अंक, यानी जो परीक्षा में प्राप्त अंक होता है वो आपका न्यूमेरिक होगा, या फिर दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं, या फिर इनमें से कोई नहीं।
देखिए जो कर्मचारी का पता होता है उसमें अल्फ़ाबेट और नंबर्स दोनों हो सकते हैं, इसलिए क्या होगा, ये अल्फ़ा न्यूमेरिक होगा। और जो परीक्षा में प्राप्त अंक होता है उसमें क्या होता है, नंबर होता है, यानी कि चार सौ पैंतीस, चार सौ सोलह, चार सौ बावन, जो भी नंबर हो आपका जो, तो क्या होता है, केवल डिजिट्स होते हैं, अंक होते हैं। तो परीक्षा का जो अंक होगा वो न्यूमेरिक डेटा का उदाहरण होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं। इनमें से कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है। तो बताएं आप लोग करेक्ट आंसर क्या होगा। तो एक्सेल होगा, प्रिंटर ड्राइवर होगा, कंट्रोल यूनिट होगा, या फिर पावर पॉइंट होगा, या फिर पावर पॉइंट होगा। कौन सा हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं। कौन सा इनमें से हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है। तो इनमें से देखिए, इनमें जो है कि आपका एक्सेल क्या होता है, एक्सेल भी आपका एक सॉफ्टवेयर होता है, स्प्रेडशीट, और इसके द्वारा जो है कि आप सैलरी शीट, अटेंडेंस शीट इत्यादि बना सकते हैं। जो प्रिंटर ड्राइवर है, प्रिंटर ड्राइवर भी आपका एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि प्रिंटर को चलाने के लिए सॉफ्टवेयर यूज होता है। और पावर पॉइंट आपका एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है जिसमें हम प्रेजेंटेशन यानी प्रस्तुतिकरण को तैयार कर सकते हैं। और जो कंट्रोल यूनिट होता है यह सीपीयू का भाग होता है, तो इससे क्या कहेंगे, हार्डवेयर। क्वेश्चन नंबर सेवन का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर एट, यूएसबी का पूर्ण रूप क्या होता है? यूएसबी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो universally supported Bluetooth, universal serial bus, united serial Bluetooth और यूनाइटेड सपोर्ट बस, या फिर यूनाइटेड सपोर्ट बस। यूएसबी का पूर्ण रूप क्या होगा? यूनिवर्सली सपोर्टेड ब्लूटूथ होगा, या फिर यूनिवर्सल सीरियल बस, या फिर यूनाइटेड सीरियल ब्लूटूथ, या फिर united support bus. Correct answer क्या होगा इसके लिए? तो यूएसबी क्या होता है? यूएसबी, तो यूएसबी का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होता है? यूनिवर्सल सीरियल बस होता है यूएसबी का फुल फॉर्म। तो क्वेश्चन नंबर एट का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है, यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। फिर है question number nine, additional file को चलाने के लिए किस कमांड की आवश्यक ज़रूरत होती है? एडिशनल फाइल को चलाने के लिए किस प्रकार की कमांड की ज़रूरत होती है? इंटरनल कमांड की, एक्सटर्नल कमांड की, बैच कमांड की, या फिर रीडायरेक्टरीज की, या फिर रीडायरेक्टरीज की। अगर आपको कोई एडिशनल फाइल को चलाना है, किसी एडिशनल फाइल को चलाना है, तब के लिए आपको किस कमांड की ज़रूरत पड़ेगी? Internal command, external command, batch command या फिर रीडायरेक्टरीज। तो उसके लिए आपको जो है कि एक्सटर्नल कमांड की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप कोई बाहरी फाइल, एडिशनल फाइल चलाना चाहते हैं तो आपको एक्सटर्नल कमांड की आवश्यकता पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर नाइन का डी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है, एक्सटर्नल कमांड।
फिर है question number ten. Question number ten जो है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि आपका हार्डवेयर नहीं है? प्रोसेसर, चिप, प्रिंटर, माउस या फिर जावा, या फिर जावा। तो इनमें से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? तो देखिए ए नंबर दिया प्रोसेसर चिप, तो प्रोसेसर चिप जो है आपका सीपीयू का ही भाग होता है, तो प्रोसेसर चिप जो है कि आपका एक हार्डवेयर है। प्रिंटर, तो प्रिंटर भी आपके प्रिंट करता है, डॉक्यूमेंट को छापता है, तो प्रिंटर भी आपका एक जो है कि हार्डवेयर ही है। माउस, माउस को भी हम टच कर सकते हैं, ये भी आपका एक हार्डवेयर है। लेकिन जावा क्या होता है? जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जावा आपका एक सॉफ्टवेयर भी है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा कि जो जावा है वो आप, आपका हार्डवेयर नहीं है, जावा आपका हार्डवेयर नहीं है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है। और जावा जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसका उपयोग जो है अधिकांशतः मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में या फिर मोबाइल गेम डेवलपमेंट में इसका यूज होता है जावा का। फिर है question number eleven. Question number eleven में क्या दिया हुआ है कि कंप्यूटर का कौन सा हिस्सा डेटा के प्रोसेसिंग के लिए जिम्मेदार होता है? कंप्यूटर का कौन सा हिस्सा डेटा के प्रोसेसिंग के लिए जिम्मेदार होता है? सीपीयू, मेमोरी, कीबोर्ड या फिर डिस्प्ले, या फिर डिस्प्ले। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? इसके लिए करेक्ट आंसर क्या होगा बताएं आप लोग, करेक्ट आंसर इसके लिए क्या है? तो जो कंप्यूटर का कौन सा हिस्सा डेटा के प्रोसेसिंग के लिए जिम्मेदार होता है और डेटा के प्रोसेसिंग के लिए कौन सा हिस्सा होता है? सीपीयू होता है, मेमोरी होता है, कीबोर्ड होता है या फिर डिस्प्ले। तो डेटा के प्रोसेसिंग के लिए क्या होता है आपका? सीपीयू होता है। सीपीयू का काम होता है डेटा को प्रोसेसिंग करना। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू क्या होता है? Central processing unit. और सीपीयू का हिंदी नाम होता है केंद्रीय संसाधन इकाई। केंद्रीय संसाधन इकाई इसका हिंदी नाम होता है। सीपीयू किसी भी कंप्यूटर का सबसे मुख्य भाग होता है और सीपीयू को हार्ट ऑफ कंप्यूटर या फिर ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, ठीक है। चलिए फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, किस कमांड का उपयोग डिस्क में ट्रैक एवं सेक्टर को पुनः तैयार करने में होता है? यानी कि जो हार्ड डिस्क में जो ट्रैक और सेक्टर्स होते हैं, जैसे हार्ड डिस्क है या फिर फ्लॉपी डिस्क है, उसमें जो भी ट्रैक और सेक्टर्स होंगे उनको पुनः तैयार करने के लिए, यानी कि फिर से डेटा मतलब भरने के लिए, तैयार करने के लिए क्या करते हैं? F disk, format disk, C H K D S K या फिर एट्रिब। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए जब आपको डिस्क के ट्रैक और सेक्टर को पुनः तैयार करना है कि उसको पूरा फॉर्मेट करना है, फॉर्मेट करने के लिए फॉर्मेट डिस्क का यूज करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, फॉर्मेट डिस्क। ओके, फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कंप्यूटर का दिमाग कौन कहलाता है? तो इसको जो है कि बताना है आपको कंप्यूटर का दिमाग हम कौन कहलाता है, इनमें से सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, सीपीयू या फिर मॉनिटर। तो आपको बिल्कुल याद होना चाहिए कि जो सीपीयू होता है, सीपीयू को ही हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी केंद्रीय संसाधन इकाई को हम ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। थर्टीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, सीपीयू। फिर है question number fourteen, F A T FAT का पूरा नाम क्या है? एफ ए टी फैट का पूरा नाम क्या है? File accommodation table, file access type, file allocation table या फिर फाइल एक्टिविटी टेबल या फिर file activity table. Correct answer क्या होगा इसके लिए? फैट का पूरा नाम क्या होता है? तो फैट क्या होता है आपका एक फाइल सिस्टम होता है और इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? फाइल एलोकेशन टेबल। क्या होगा? File allocation table. Question number fourteen के लिए सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, फाइल एलोकेशन टेबल होता है F F A T FAT, file allocation table. फिर है हमारा next question, question number sixty fifteen, D O S का वर्जन जानने के लिए किस कमांड का उपयोग होता है? किस कमांड का उपयोग करके आप डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर डी ओ एस का वर्जन जान सकते हैं? डी ओ एस का वर्जन जानने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो ए नंबर ऑप्शन है वर्जन, बी नंबर ऑप्शन है वेरीफाई और सी नंबर ऑप्शन है वी ई आर और डी नंबर ऑप्शन है V E R S N. तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि जो आपका डी ओ एस है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, अगर आप उसको वर्जन जानना है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम का अगर आप वर्जन जानना चाहते हैं कौन सा वर्जन है, तो उसके लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? वर्जन का, वेरीफाई का, वी ई आर का या फिर V E R S N का। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? जो आपका डी ओ एस है, डी ओ एस का वर्जन जानने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? डी ओ एस का वर्जन के लिए वी ई आर क्या यूज होता है? वी ई आर होता है वर्जन जानने के लिए, वी ई आर कमांड का यूज होता है डी ओ एस में। फिर है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कंप्यूटर की क्षमता या स्पीड मापने की इकाई क्या है? कंप्यूटर की क्षमता या स्पीड मापने की इकाई क्या है? M I P S, seconds, watt, M I S. तो जो कंप्यूटर की क्षमता या स्पीड का मात्रक क्या होता है? एम आई पी एस. क्या होता है? एम आई पी एस से कंप्यूटर की क्षमता या स्पीड को मापते हैं। और एम आई पी एस होता है million instructions per second, million instructions per second. ठीक है, ये जो है कि कंप्यूटर की क्षमता या फिर स्पीड का मात्रक है M I P S, million instructions per second. फिर है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वायरस का पूरा नाम क्या है? वायरस का पूरा नाम क्या है? Very important resource under search, vital information resource under size, verify interchange result until source या फिर very important record under search.
तो जो वायरस होता है, वायरस क्या होता है कि ये भी एक प्रकार प्रकार के प्रोग्राम होते हैं। वायरस भी एक तरह के प्रोग्राम होते हैं जो कि कंप्यूटर में ऊपर से डेटा या फिर इंफॉर्मेशन को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से बने होते हैं। यानी कि जो वायरस होते हैं क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर के जो भी डेटा होगा या फिर उनके चलने की स्पीड को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से बने होते हैं, ठीक है। और वायरस का फुल फॉर्म क्या होता है कि vital information resource under size. क्या होता है? Vital information resource under size. Question number seventeen का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, vital information resource under size, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारा, पेंटियम शब्द किससे संबंधित है? पेंटियम शब्द किससे संबंधित है? डीवीडी से, हार्ड डिस्क से, माइक्रो प्रोसेसर से या फिर माउस से। तो जो आपका पेंटियम है, पेंटियम किससे संबंधित है आपका? डीवीडी, हार्ड डिस्क, माइक्रो प्रोसेसर या फिर माउस। जो आपका डीवीडी होता है, डीवीडी आपका एक प्रकार का ऑप्टिकल डिस्क होता है, स्टोरेज डिवाइस। और डीवीडी की कैपेसिटी कितनी होती है डेटा स्टोरेज करने की? तो four point seven G B. DVD में four point seven G B data store किया जा सकता है। जो आपका हार्ड डिस्क है, ये भी आपका स्टोरेज डिवाइस है, इसे हम मैग्नेटिक डिस्क भी कहते हैं। और हार्ड डिस्क जो है, हार्ड डिस्क में हम एक सौ साठ जी बी, तीन सौ बीस, पाँच सौ जी बी या फिर एक हज़ार जी बी यानी वन टी बी ऐसे जो एक हार्ड डिस्क की कैपेसिटी होती है। और जो पेंटियम सब संबंधित है वो किससे संबंधित है? माइक्रो प्रोसेसर से। पेंटियम शब्द आपका माइक्रो प्रोसेसर से संबंधित होगा। एटीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, डिस्क का नाम सेट करने के लिए किस कमांड का उपयोग होता है? अगर आप डिस्क का नाम सेट करना चाहते हैं उसके लिए किस कमांड का उपयोग करेंगे? वॉल्यूम, वॉल, लेबल या फिर डिस्क लेबल। तो अगर आप किसी डिस्क का नाम सेट करना चाहते हैं तो क्या होता है, उसके लिए लेबल होता है। क्या होता है? लेबल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, DOS का पूरा नाम क्या है? यहाँ पे मिस्टेक हो गया कुछ। DOS का पूरा नाम क्या है? तो DOS का पूरा नाम क्या होता है बताना है आपको कि disk operating system, disk operating signal, disk operating system, disk orientation system या फिर disk orientation signal. Correct answer क्या होगा इसके लिए? DOS का पूरा नाम क्या होता है? Disk operating signal, disk operating system, disk orientation system या फिर डिस्क ओरिएंटेशन सिग्नल। तो जो DOS है, DOS का फुल फॉर्म मैंने बताया अभी आप लोगों को क्या होता है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। DOS क्या होता है? Disk operating system. Question number twenty का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इंटेल किसका नाम है? इंटेल जो है किसका नाम है? पक्षी का, यानी किसी पक्षी का नाम है या फिर किसी वैज्ञानिक का या फिर कंप्यूटर की कंपनी का नाम है या फिर लड़ाकू विमान का नाम है या फिर लड़ाकू विमान का नाम है। तो बताइए आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, इंटेल किसका नाम है? तो इंटेल जो है नाम है आपका कंप्यूटर की कंपनी का, इंटेल जो है कंप्यूटर की कंपनी का नाम है। जो इंटेल है, इंटेल जो है कम कंप्यूटर के लिए माइक्रो प्रोसेसर बनाने का काम करती है। इंटेल कंपनी माइक्रो प्रोसेसर बनाती है और इंटेल कंपनी का पहला प्रोसेसर था इंटेल फोर ज़ीरो ज़ीरो फोर, ठीक है। तो इंटेल का काम है माइक्रो प्रोसेसर बनाना और इंटेल का जो पहला प्रोसेसर बना था वो क्या था, Intel four zero zero four, okay. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, ट्वेंटी वन का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है। कंप्यूटर की कंपनी का नाम है इंटेल, जो कि प्रोसेसर बनाने का काम करती है। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जो कि है ए एल यू का पूर्ण रूप क्या है? ए एल यू का पूर्ण रूप क्या है? Algebraic logic unit, arithmetic logic unit, arithmetic logic unit या फिर इनमें से कोई नहीं। यहाँ देखिए दो ऑप्शन सेम हो गए हैं, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, तो ये दोनों क्वेश्चन बी और सी ये दोनों करेक्ट हो जाएंगे क्योंकि ये दोनों आपके सेम हैं और ये टाइप होने में जो है कि दोनों में अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट टाइप हो गया, तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट जो है कि ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ऑप्शन सही होगा क्योंकि ए एल यू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कंप्यूटिंग का, प्रोसेसिंग का, अंडरस्टैंडिंग का या फिर आउटपुट का। कंप्यूटर इनमें से कौन सा कार्य ऐसा है जो कि नहीं कर सकता है? कंप्यूटिंग, प्रोसेसिंग, अंडरस्टैंडिंग या फिर आउटपुट। तो कंप्यूटर जो है कि अंडरस्टैंडिंग नहीं कर सकता, कंप्यूटर के पास अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, यानी कोई चीज़ सोच समझ नहीं सकता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के लिए सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, अंडरस्टैंडिंग। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जो कि है कि विश्व साक्षरता दिवस या फिर कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को, पाँच अप्रैल को, एक अप्रैल को या फिर दो दिसंबर को। तो जो आपका कंप्यूटर साक्षरता दिवस है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है आपका दो दिसंबर को। कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो गया, दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, विश्व का प्रथम गणना यंत्र कौन सा है? विश्व का प्रथम गणना यंत्र कौन सा है? तो अबेकस है, एनिएक है या फिर मार्क फर्स्ट है या फिर इनमें से कोई नहीं। जो प्रथम गणना यंत्र है अबेकस है। अबेकस बना था चीन में और विश्व का प्रथम गणना यंत्र था। और जो एनिएक है ये प्रथम इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर आपका एनिएक था, जिसको बनाया था जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मोस्ली ने। जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मोस्ली ने एनिएक को बनाया था 1946 में। और इससे पहले आपका विश्व का प्रथम गणना यंत्र आपका था अबेकस, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे, जो कि है कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन तो आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है। बिल गेट्स को, होलेरिथ को, चार्ल्स बेबेज को, या फिर विलियम ऑल्ट्रेड को, या फिर विलियम ऑल्ट्रेड को। करेक्ट आंसर क्या होगा? कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? Bill Gates, Hollerith, Charles Babbage या फिर विलियम ऑल्ट्रेड। तो कंप्यूटर का जनक कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। ट्वेंटी सिक्स का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, चार्ल्स बेबेज। फिर है क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सेवन, कंप्यूटर में उपयोग में आने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है? जो कंप्यूटर में उपयोग में आती है आईसी, तो जो आपकी आईसी चिप होती है वह किससे बनी होती है? तांबा से, सिलिकॉन से, स्टील से या फिर प्लास्टिक से। और आईसी का प्रयोग जो है कि आपका थर्ड जनरेशन में मुख्य रूप से हुआ था, थर्ड जनरेशन में। और आईसी के जो आविष्कारक हैं वो जे एस किल्बी है, जे एस किल्बी या फिर जैक किल्बी के नाम से जानते हैं, जो कि आईसी के आविष्कारक हैं। और आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्किट। आईसी का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। और आईसी किससे बनी होती है? तो सिलिकॉन से, ठीक है। ट्वेंटी सेवन का बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है। फिर हम बढ़ते हैं ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट क्या है कि निम्न में से विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया, इनमें से कौन है जो कि विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया, किसने जो है कि लॉन्च किया था आपका लैपटॉप कंप्यूटर? तो हेवलेट पैकर्ड ने, यानी कि एचपी ने। हेवलेट पैकर्ड क्या है? एचपी है। एचपी का फुल फॉर्म होता है हेवलेट पैकर्ड। और जो एचपी कंपनी है उसके फाउंडर कौन है? बिल हेवलेट और डेविड पैकर्ड, ठीक है। और जो एप्सन है, और सी नंबर ऑप्शन है लैपलिंक ट्रेवलिंग सॉफ्टवेयर इंक, और डी नंबर ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? पहला लैपटॉप कंप्यूटर किस, किसने बाजार में लाया? तो एप्सन। एप्सन ने 1981 में प्रिंटर लॉन्च किया था, 1981 में लॉन्च किया था, ठीक है। विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में किसने लाया था? एप्सन ने। क्वेश्चन नंबर 28 का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, एप्सन। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्ड ट्वेंटी नाइन, विषम का चयन कीजिए, इनमें से कौन सा विषम है? तो यहाँ देखिए आपको फ्लॉपी डिस्क, रोम, डीवीडी और हार्ड डिस्क ऑप्शन है। तो हार्ड डिस्क क्या होता है आपका? सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होता है, डीवीडी भी सेकेंडरी होता है, फ्लॉपी डिस्क भी सेकेंडरी होता है, लेकिन रोम क्या होता है? प्राथमिक। तो रोम जो है आपका क्या हो जाएगा? विषम, क्योंकि ये जो है कि प्राथमिक मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी है, ठीक है। तो 29 का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, ये आपका विषम है, ये आपका सेकेंडरी मेमोरी नहीं है। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी, विंडोज़ टेन क्या है? विंडोज़ टेन आपका जो होता है विंडोज़ टेन वो क्या है? वायरस है, एक ब्राउजर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है, या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो विंडोज़ टेन क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी के लिए डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, operating software. Question number thirty का डी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, एक बाइट में कितने बिट होते हैं? एक बाइट अगर आ है उसमें तो उसमें कितने बिट होंगे?
Two bit, eight bit, ten bit या फिर सिक्सटीन बिट। तो एट बिट्स का वन बाइट होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी वन का बी, थर्टी वन का बी एट जो है वो ऑप्शन करेक्ट होगा क्योंकि एट बिट का एक बाइट होता है। फिर थर्टी टू, वाईफाई का पूर्ण रूप क्या है? वाईफाई का पूर्ण रूप क्या होता है? Wired files, wireless file, wireless finder या फिर वायरलेस फिडेलिटी। जो वाईफाई से हम क्या करते हैं, अपने फ़ोन को कनेक्ट करते हैं किसी दूसरे नेटवर्क से। तो वाईफाई क्या होता है आपका? वाईफाई वायरलेस फिडेलिटी क्या होता है? Wireless fidelity. Question number thirty two का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, वायरलेस फिडेलिटी होता है वाईफाई का पूर्ण रूप। फिर thirty three, O S I model में कितनी सतहें होती हैं? यानी जो O S I open system interconnection जो मॉडल है नेटवर्किंग का, जिसे कि I S O international standard organisation यानी कि I S O ने लॉन्च किया था, तो इस मॉडल में कुल कितनी सतहें होती हैं? टू, फाइव, सेवन या फिर एट। तो O S I reference model में कुल सेवन लेयर्स होती है। क्या होती है? सेवन लेयर्स होती हैं, ठीक है, O S I reference model में। और इसमें जो है कि इनको याद करने की जो क्रम है उसको याद करने के लिए आपके पास एक ट्रिक है कि प्यारे दोस्त नवीन तुम्हारी शादी पर आऊँगा, यानी कि पी, पहला क्या है पी, तो पी से आपका हो गया फिजिकल लेयर, फिर दोस्त यानी डी से डेटा लिंक लेयर, फिर तुम्हारी यानी कि ट्रांसपोर्ट लेयर, शादी यानी कि सेशन लेयर, और फिर पर यानी कि प्रेजेंटेशन लेयर, और क्या हो जाएगा शादी पर आऊँगा ऐसे एप्लीकेशन लेयर। तो इस तरीके से कुल सेवन लेयर्स हो जाती हैं, ठीक है। ओ एस I model में कुल सेवन लेयर्स होती हैं। फिर है question number thirty four, server computer वे होते हैं जो किससे जुड़े कंप्यूटर को रिसोर्स प्राप्त कराते हैं। जो सर्वर कंप्यूटर होते हैं वे किससे जुड़े कंप्यूटर को रिसोर्स प्रदान करते हैं? मेन फ्रेम से, नेटवर्क से, या फिर सुपर कंप्यूटर से, या फिर क्लाइंट से। तो सर्वर जो होते हैं वो जब भी कोई नेटवर्क से कोई कंप्यूटर जुड़ा होता है तो सर्वर क्या करता है, उनको रिसोर्स प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का बी नंबर ऑप्शन नेटवर्क जो है वो ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर है थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क सामान्यतः सबसे तेज होता है? इनमें से कौन सा ऐसा नेटवर्क है जो कि सबसे तेज होता है? मैन, वैन या फिर लैन, यानी metropolitan area network, wide area network या फिर लोकल एरिया नेटवर्क या फिर नन, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो है लैन होता है, लैन का जो नेटवर्किंग स्पीड होता है वो सबसे अधिक होता है। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, देश के कई विश्वविद्यालयों को एक साथ किसके माध्यम से जोड़ा जा सकता है? देश के कई सारे अगर विश्वविद्यालय हों उनको आपस में कैसे जोड़ सकते हैं? वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क से, पैन पर्सनल एरिया नेटवर्क से, C LAN local area network से, या फिर D MAN metropolitan area network से। तो देश के कई विश्वविद्यालयों को अगर आपको एक साथ जोड़ना है तो क्या करेंगे, वैन वाइड एरिया नेटवर्क का यूज करेंगे। थर्टी सिक्स का ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सर्वाधिक विश्वसनीय टोपोलॉजी कौन सा होता है? सबसे विश्वसनीय टोपोलॉजी कौन सी होती है? Star topology, bus topology, ring topology और मेश टोपोलॉजी। सबसे पहले टोपोलॉजी क्या होती है? जो टोपोलॉजी है, टोपोलॉजी आपकी होते हैं इन, किस इंटरनेट या फिर किसी नेटवर्क से, किसी नेटवर्क से कंप्यूटर को जोड़ने का जो तरीका होता है, कनेक्ट करने का जो तरीका होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? टोपोलॉजी। और टोपोलॉजी कौन सा होता है? स्टार, बस, रिंग या फिर मेश। तो उसमें मेश टोपोलॉजी होती है। क्या होती है? Mesh topology. Question number thirty seven का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, मेश टोपोलॉजी। ठीक है, फिर है thirty eight, thirty eight number question क्या है कि किसके द्वारा एक कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटर से जोड़ा जाता है? किसके द्वारा एक कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटर से जोड़ा जाता है? वीडियो कार्ड को, साउंड कार्ड को, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से या फिर कंट्रोलर कार्ड से। तो किसके द्वारा एक कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटर से जोड़ा जाएगा? तो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, क्योंकि इसका यूज करेंगे, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड का यूज करेंगे। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड का यूज होता है एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से जोड़ने के लिए। चलिए फिर बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन, जो कि है आईएसपी का पूर्ण रूप क्या है? आईएसपी का पूर्ण रूप क्या होता है? Internet source provider, internet source protocol, internet service provider या फिर इंटरनेट सर्विस प्रोटोकॉल। तो आईएसपी का पूर्ण रूप होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। आईएसपी होता है internet service provider. Question number thirty nine का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। आईएसपी का पूर्ण रूप होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सबसे पहला इंटरनेट का क्या नाम था? तो जो सबसे पहला इंटरनेट सबसे पहले जो नेटवर्क बना था उसका क्या नाम था? यूनिनेट, यूजनेट, अर्पानेट या फिर यूरोनेट या फिर यूरोनेट। सबसे पहला इंटरनेट का नाम क्या था आपका? तो अर्पानेट। अर्पानेट नाम था। इसको जो है कि, कि अर्पा कंपनी ने विकसित किया था। एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी ने इसको विकसित किया था। इसका यूज जो सर्वप्रथम सैन्य संगठन में किया गया था। सैन्य संचालन में सैनिकों को गुप्त रूप से सूचना भेजने के लिए अर्पानेट नेटवर्क का उपयोग किया गया था। फोर्टी का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है फोर्टी वन, किस देश में सर्वाधिक इंटरनेट उपयोग करता है? किस देश में सर्वाधिक इंटरनेट उपयोग करता है? संयुक्त राज्य अमेरिका में, चीन में, इंडिया में या फिर रूस में? तो सबसे अधिक जो है कि इंटरनेट उपयोगकर्ता किसमें है? चीन में है। चीन में सबसे ज़्यादा इंटरनेट उपयोग करता है। इसके बाद सेकंड नंबर पे आपका आता है इंडिया और थर्ड नंबर पे आता है संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, सर्वाधिक इंटरनेट उपयोगकर्ता में।
सबसे अधिक उपयोगकर्ता चीन में है और दूसरे नंबर पे इंडिया है और थर्ड नंबर पे संयुक्त राज्य अमेरिका है इंटरनेट उपयोगकर्ताओं की संख्या में। फिर अब forty two forty two question क्या है कि डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या होता है? डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या होता है? Worm world web, world wide wild web, world world wide web या फिर वर्ल्ड वर्म ओएस। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? डब्ल्यू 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 क्या होता है? तो वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है? World wide web. Question number forty two का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, वर्ल्ड वाइड वेब। फिर फोर्टी थ्री है आपका, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है? इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है? T C P I P, Java, H T M L या फिर फ्लैश। जो आपका इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है क्या होता है? T C P I P transmission control protocol या फिर internet protocol. Transmission control protocol या फिर इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है कि आपका इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, टी सी पी I P. फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, किसी नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता क्या कहलाता है? किसी नेटवर्क जो कंप्यूटर का पता होता है, कंप्यूटर का एड्रेस होता है, उसे हम क्या कहते हैं? U R L, I P address, host या फिर डोमेन नेम। तो जो आपका यू आर एल होता है, यू आर एल का होता है किसी नेटवर्क ने किसी इंटरनेट पर जो है किसी जो है कि वेब पेज का एड्रेस या फिर फाइल का एड्रेस होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? U R L, uniform resource locator. और आईपी एड्रेस जो होता है वो किसी नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस क्या होगा? फोर्टीन फोर का B number IP address option correct होगा। और होस्ट जो होता है किसी नेटवर्क का जो है मेन सर्वर होता है, ठीक है, फोर्टी फोर का B number IP address option आपका करेक्ट होगा। कंप्यूटर का पता क्या कहलाता है? आईपी एड्रेस। फिर है फोर्टी फाइव, ईमेल भेजने के लिए किस प्रकार के किस प्रोटोकॉल का यूज होता है? ईमेल भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग होता है? I M A P, S M T P, F T P या फिर एच टी टी पी, यानी internet message access protocol, simple mail transfer protocol, F T P file transfer protocol या फिर H T T P hyper text transfer protocol. Email भेजने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? तो ईमेल के लिए यूज होता है S M T P. Email भेजने के लिए एस एम टी पी का यूज होता है। और अगर ईमेल को एक्सेस करना है तो इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल का यूज होता है। और फाइल भेजने के लिए फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल और एच टी एम एल भेजने के लिए हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का यूज होता है।
फिर है question number forty six BCC का प्रयोग किया कहाँ किया जाता है? बीसीसी का प्रयोग कहाँ होता है? सर्च इंजन में, वेब ब्राउज़र में, ईमेल में या फिर हाई लेवल लैंग्वेज में। तो बीसीसी होता है आपका blind carbon copy. Blind carbon copy carbon copy के लिए हम ईमेल में यूज करते हैं बीसीसी का। ठीक है, बीसीसी का यूज ईमेल में होता है। फोर्टी सिक्स का सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, तो ईमेल का पूर्ण रूप क्या है? तो English mail, endless mail, electronic mail या फिर इलेक्ट्रिक मेल या फिर इलेक्ट्रिक मेल। करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? फोर्टी सेवन ईमेल का पूर्ण रूप क्या है? ईमेल का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ईमेल का जो पूर्ण रूप है क्या हो जाता है आपका? ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या होता है? Electronic mail. Question number forty seven का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। फिर है फोर्टी एट, फोर्टी एट क्या कह रहा है कि ईमेल के लिए क्या ज़रूरी है? ईमेल भेजने के लिए क्या ज़रूरी हो सकता है? लिफाफा और टिकट, कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन, या फिर उपर्युक्त दोनों, या फिर उपयुक्त दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको ईमेल भेजना है किसी को तो ईमेल भेजने के लिए क्या ज़रूरी होगा? तो कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन, उसमें लिफाफा और टिकट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फोर्टी एट का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है ईमेल को भेजने के लिए। फिर है फोर्टी नाइन, व्यवसायिक कंपनियों द्वारा ईमेल के जरिए भेजा गया संदेश क्या कहलाता है? जो व्यवसायिक कंपनियां होती हैं, बिजनेस कंपनियां होती हैं, वो क्या करती हैं? ईमेल भेजा करते हैं। तो उनको जो है कि हम क्या कहते हैं? Junk mail, rough mail, bounce mail या फिर फ्रंटियर मेल या फिर फ्रंटियर मेल। तो व्यवसायिक कंपनियों द्वारा ईमेल के जरिए भेजा गया संदेश क्या कहलाता है? तो उसे हम जंक मेल कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? जंक मेल या फिर स्पैम मेल, जंक मेल या फिर स्पैम मेल कहते हैं। फिर question number fifty, question number fifty क्या होगा कि भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? अपने देश में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? ए नंबर ऑप्शन है इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे, बी नंबर ऑप्शन है दो दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे और सी नंबर ऑप्शन है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। तो भारत देश में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा? भारत में इंटरनेट की जो शुरुआत हुई थी कब हुई थी? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत देश में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। तो फ्रेंड्स, आज के क्लास में हमने फिफ्टी क्वेश्चन को डिस्कस किया जो कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट थे। तो चलिए फिर, ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।